नमस्कार किसान भाइयों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा आलू में early blight के बारे में, यानी अगेती झुलसा के बारे में। तो ये बीमारी अब लगभग आलू में धीरे धीरे आना शुरू हो चुकी है। हालाँकि मौसम इसको नहीं मिल पा रहा, जिसकी वजह से ये पूरी तरह उभर के नहीं आ रही है, लेकिन फिर भी ये आपके खेतों में देखी जा सकती है। तो आज early blight को कैसे पहचाने, पहले इसके बारे में बताऊँगा, बाद में मैं बताऊँगा इसके लिए आप कौन-कौन सी दवाई यूज कर सकते हो जो आपके early blight में अच्छा कंट्रोल कर सकती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूं और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, तभी आपके लिए समझ में आएगी। काफी लोग वीडियो नहीं देखते और बाद में कहते हैं दवाई बताइए, तो वीडियो को पूरा देखना। पहले एक फोटो में दिखाने वाला हूं, उससे आपके लिए काफी समझ में आएगा, तो बड़ा ध्यान से इसको देखना है। किसान भाइयों, इस फोटो को आप बड़ा ध्यान से देखना, इसमें एक दिन में, फिर चार दिन में, फिर सात दिन में जो आपको दिख रहा है इसको बड़ा ध्यान से देखना। पहले दिन में आपको एक स्पॉट दिखाई देगा आपकी पत्ती पे, जिसको आप नजरअंदाज करोगे। फिर चार दिन बाद आपकी एक पत्ती पे दो तीन धब्बे दिखाई देंगे। फिर सात दिन बाद आपको एक पत्ती पे काफी धब्बे दिखाई देंगे। फिर इसको लगभग दस दिन में पूरे खेत में काफी ज्यादा रोग भयंकर स्थिति में आ जाता है। तो ये आपको काफी ज्यादा समझना चाहिए। अब देखो, मैं आपको प्रैक्टिकल के रूप में दिखाता हूँ। इस समय आप एक पत्ती पे देख रहे हो, केवल एक किनारे पे एक धब्बा है। ये जरूरी नहीं है कि पहला धब्बा आपका बीच में आया किनारे पे आया, कहीं पे भी आ सकता है, पहला धब्बा आना चाहिए। अब इस समय जो देख रहे हो ये आपको केवल और केवल चार से पांच दिन का अंतर आपको दिख जाएगा। काफी जगह ये early blight आ चुका है किनारे से, और इसमें जो भी धब्बा आता है आपकी पत्तियों पे वो बड़े आकार में आता है। ये देखिए, इसमें बीच में आया, फिर इसके सात दिन में ये भी पूरी तरह घूम गया है। अब काफी लोगों को तब पता पड़ती है जब उनके खेत में इतनी मतलब स्थिति पे आ जाता है, यानी काफी ज्यादा स्थिति पे आ जाता है। शुरू में तो कोई दिक्कत हमको दिखती नहीं है और हमारी पत्तियों में भी हमें ऐसा नहीं दिखता है। जब हमारे खेत में हर पत्ती में रोग आना शुरू हो जाता है, जब हमें दिखता है कि early blight या कोई भी रोग आ गया है, फिर हम दुकान पे जाते हैं, दवाई लेके आते हैं। जब तक काफी टाइम हो चुका होता है, यानी देरी हो चुकी होती है, फिर हमें काफी महँगी महँगी दवाई भी लगानी पड़ती है। लेकिन early blight जब भी आता है उस समय हमें एक सबसे गंभीर परिस्थिति ये है कि उस समय हमारा आलू का साइज नहीं होता है, साइज लगभग किर्री साइज का होता है, तभी ये रोग आता है। और ये रोग ज्यादा आ जाए तो हमारा आलू का साइज ही नहीं फूलता है, जिससे हमें काफी नुकसान उठाना पड़ता है, क्योंकि आलू उसी टाइम फूलने वाला होता है, उसी टाइम ये रोग आ जाता है। तो उस समय हम रोग की दवाई देते हैं, वो उसमें दस बारह दिन घूम जाते हैं और पूरे खेत में पीला पीला हमको देखने लगता है। तो ये काफी ज्यादा जब भयंकर स्थिति में होता है तो खेत और ज्यादा पीला दिख जाता है, जिससे आपका जो पौधा है क्लोरोफिल नहीं बना पाता, जिसकी वजह से आपका आलू नहीं फूलता और हमें काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। तो इस रोग को पहले ये जो रोग आता है, आपको जो धब्बा आएगा उसके गोल रिंग आपको दिख जाएँगी। इसे अगर बड़ा ध्यान से देखोगे तो आपको रिंग की तरह दिख रहा है ये, कि चारों तरफ इसमें कोई रिंग घूम रही है, ऐसा आपको दिख रहा है। तो ये काफी छोटे बड़े सभी तरह के आकार के हो सकते हैं, लेकिन ये धब्बे आपको देखने होते हैं अपने खेत में। और इसके बारे में मैं जल्द फील्ड में घूमने के बाद आपको और डिटेल में समझाऊँगा। फिलहाल इस वीडियो में आप इतना समझिए कि अपने खेत में जाके आप थोड़ी इससे जानकारी लेके आपने खेत में देख सकते हो कि हमारे में early blight आ गया या नहीं आ गया। काफी किसान भाइयों को तो पता है, मैं जानता हूँ, लेकिन काफी किसान भाइयों को अभी भी नहीं पता है, तो वो इस वीडियो के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं। अब इसके हम दवाई के बारे में बात करेंगे कि इनमें हम कौन कौन सी अच्छी दवाई यूज कर सकते हैं। तो मैं आपको एक एक करके दवाई का नाम बताऊंगा और आप उनमें से कोई सा एक फंगीसाइड लीजिए और आपके में early blight पूरी तरह रुक जाएगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। थोड़े से आपको रोग के धब्बे या कुछ भी शुरुआत दिखते ही तुरंत दवाई का आप यूज कर सकते हो और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपका आलू भी फूलेगा और रोग भी रुक जाएगा। तो पहले जानते हैं एक एक करके दवाई का नाम। अगर दवाई की बात करें तो सबसे पहले हम इंडोफिल की मॉक्सीमेट के बारे में बात करते हैं। मॉक्सीमेट जो दवाई है जिसमें साइमेक्सोनल प्लस मैनकोजेब होता है। और दूसरी दवाई के बारे में बात करें डूपॉन्ट की इक्वेशन प्रो आती है, ये भी early blight में काफी अच्छी दवाई है। तीसरी दवाई के बारे में बात करें टाटा कंपनी की आती है इरकॉन, जिसमें आपको सिस्टमेटिक एंड कॉन्टैक्ट फंगिसाइड मिल जाएगा। और चौथी दवाई के बारे में बात करें तो अब अडामा कंपनी की कस्टोडिया आती है, जिसमें तेबुकोनाजोल एजोक्सीस्ट्रोबिन मिल जाएगी, जो कि एक सिस्टमिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है। और इसमें पांचवी दवाई के बारे में बात कर रहे हैं, पांचवी दवाई आती है डुपॉन्ट की कर्जेट, जिसको काफी लोग जानते हैं, इसमें भी काफी अच्छा टेक्निकल है। साइमोक्सिनल प्लस मैनकोजेब आता है, जिसको आप early blight में यूज कर सकते हो। छठी दवाई है एक्रोवेट, जो कि काफी थोड़ी कॉस्टली दवाई है, ज्यादा आपको परेशानी दिखने पे आप इसको यूज कर सकते हो एक्रोबेट को। तो ये early blight में काफी अच्छा काम करती है, जो इस समय मैंने सभी दवाई आपके लिए बताई है। तो early blight में आपको इनमें से केवल एक फंगिसाइड लेना है, किसी एक को ले सकते हो। और जितना आपको ज्यादा अगर early blight दिख रहा है उतना आप अच्छे अच्छे टेक्निकल को ले सकते हो, जैसे एक्रोबेट, डूपॉन्ट या आप इरकॉन, इन तीनों में से ले सकते हो अगर आपको ज्यादा कोई प्रॉब्लम दिखती है तो। तो किसान भाइयों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, और क्या जानकारी चाहिए नीचे आप कमेंट में बता सकते हो। और वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद है। ऐसे ही हम आपके लिए लगातार अब डेली वीडियो लेके आएंगे। Thank you, धन्यवाद।